इतनी सी हंसी, हम्म, इतनी सी खुशी, हम्म, इतना सा टुकड़ा चांद का, ख्वाब के तिनकों से चल बनाए आशियाँ। इतनी सी हंसी, हम्म, इतनी सी खुशी, हम्म, इतना सा टुकड़ा चांद का, ख्वाब के तिनकों से चल बनाए आशियाँ। दबे दबे पाँव से आए हौले हौले जिंदगी, होठों पे कुंडी चढ़ा के हम ताले लगा के चल गुमसुम तराने चुप के चुप के गाए आधी आधी बांट ले, आजा दिल की ये समी, थोड़ा सा तेरा सा होगा थोड़ा मेरा भी होगा अपना ये आशियाँ। इतनी सी हंसी, हम्म, इतनी सी खुशी, हम्म, इतना सा टुकड़ा चांद का, ख्वाबों के तिनकों से चल बनाए आशियाँ। <laughs> I love this song. जब ये गाना आया था तो मेरी जो म्यूज़िक टीचर उस टाइम पे, अ, हमने हायर करी थी, तो, अ, इंडियन आइडल जूनियर्स के ऑडिशंस हो रहे थे उस टाइम पर, और, अ, मैं ये गाना सीख रही थी। ऑफ कोर्स मेरा <laughs> सिलेक्शन नहीं हुआ, और, अ, बट ये गाना मुझे याद है जब मेरी मैम मुझे सिखा रही थी, और यस, बहुत अच्छी मेमोरीज़ है इस गाने के साथ। I, I think it's, it's a song which I feel कि मन खुश कर देता है, है ना। तो आज की जो रीडिंग है वो रीडिंग है आपके मैरिज के बारे में, अर्ली मैरिज लेट मैरिज के बारे में, कि वो क्यों होती है या क्या रीजंस हैं, जो भी सारी अगर हम उसे एस्ट्रोलॉजिकली कैसे देख सकते हैं वो सब चीज़ें। But before that I know that many of you, uh, crib about that you don't know how to see your birth chart और सारी की सारी जो थोड़ी सी टेक्निकल टर्म है। I mean they are not much of technical term but still जो भी वर्ड्स मैं यूज़ करती हूँ, many of you are like पता नहीं क्या कौन से वर्ड्स हैं, हमने तो पहली बार सुने हैं। तो कुछ लोग आप हो जिन्हें नक्षत्रा के जो नाम है फर्स्ट टाइम सुने, it's okay it's fine, but जो है, अ, Aries टू Pisces जो साइंस है वो तो सारे सभी ने सुने होंगे, राइट। तो मैं ये चाहती हूँ आप अपना जो, जो लोग हैं एंड्रॉयड यूज़र्स, आईओएस यूज़र्स, जो भी आप फ़ोन स्मार्टफोन यूज़ करते हो, वहाँ पर जो ऐप स्टोर है आपके पास, वहाँ जाकर आप कुंडली लिख दो, सिर्फ कुंडली, दैट्स इट। और उसके बाद आपके पास बहुत सारे ऐप खुल जाएंगे और उन ऐप को आप डाउनलोड कर सकते हो। और उसके बाद डाउनलोड करने के बाद they would like to know your date of birth, time of birth, place of birth, because latitude longitude also matters. Then we, uh, need of course your name, And that's it. Then वो आपको अपना जो बर्थ हॉरोस्कोप है वो निकाल के दे देंगे। बर्थ हॉरोस्कोप को जो है हम Lagna भी कहते हैं। Lagna, वाई Lagna? बिकॉज जो चीज़ हमारे, जैसे ही हम पैदा होते हैं, जैसे ही वी आर बॉर्न, तो कोई चीज़ हमारे लग जाना, and that thing is a, a blueprint of your life. और वो ब्लूप्रिंट को हम कुंडली कहते हैं, उस ब्लूप्रिंट को हम Lagna कहते हैं। दैट्स वाई कि जैसे ही आप पैदा हुए वो चीज़ आपके लग गई, दैट्स Lagna, दैट्स Lagna. और you can say your main birth horoscope, आप जो है वो देख सकते हो। तो जो Lagna है, जो आपका, आपका बर्थ हॉरोस्कोप है, वहाँ पर वो Taurus राइजिंग भी हो सकता है, वो Capricorn राइजिंग भी हो सकता है। वो कैसे पता चलेगा? Capricorn जो है वो 10 नंबर है, तो नंबर 10 जो है वो सबसे ऊपर वाले हाउस में आएगा आपका। वहाँ से आपने जो है anti clockwise, not clockwise, anti clockwise जो है काउंट करना शुरू करना है। तो 10 इधर होगा, 11 इधर होगा, फिर 12 इधर होगा, फिर जो, अ, 1 है यानी कि Aries साइन वो आपके फोर्थ हाउस में होगा, Taurus साइन जो है वो आपका फिफ्थ हाउस में होगा। ऐसे ये सारे कंप्लीट हो जाएगा सर्कल, और फिर, फिर से वो Lagna आ जाएगा 10 नंबर। अगर दूसरा एग्जाम्पल मैं लूँ, एक सिंपल ही ले लूँ, Aries असेंडेंट, तो Aries असेंडेंट जो हाउस है आपका 1, जहाँ पर नंबर 1 लिखा है वो नंबर 1 हाउस है, जहाँ पर नंबर 2 लिखा है वो Taurus, अ, है, यानी कि आपका सेकंड हाउस है। ऐसे ये सारे चलेंगे। अब आपने क्या करना है, ये आपने अपना चार्ट देख लिया, अब आपने देखना है कि आपका मून किधर है, सन किधर है। For example it's a, uh, you can say Taurus ascendant and sun is sitting in the second house, यानी कि जो सन है वो Gemini साइन में है in your birth horoscope, right. तो जो आप रीडिंग लोगे वो होगी sun in Gemini, sun in the, uh, Rajasic guna, right. Then if your, if I ask where is your moon placed, तो मून जो है आपने मून देख लेना कि कौन से हाउस में, कौन से साइन में, पर्टिकुलरली हम साइंस की ही बात करेंगे, कौन से साइन में, कौन सा नंबर है वहाँ पर लिखा हुआ उस हाउस में जहाँ पर मून प्लेस्ड है, वहाँ कौन सा नंबर लिखा हुआ है। अगर वहाँ पे नंबर 11 लिखा हुआ है यानी कि वो Aquarius साइन में मून है। It's that easy, it's that simple, ये बेसिक है। ऑल राइट, तो ऐसे आपने अपना मून और जो है अपना Sun sign देख लेना है, कौन से हाउस, कौन सा, कौन से हाउस में, ये भी आप देख सकते हो अगर आप थोड़ा एडवांस चले जाते हो, बट आपने सिर्फ देखना है वो नंबर कौन सा लिखा हुआ है वहाँ पर सन के पास में, जहाँ आप सन प्लेस्ड है उस हाउस का नंबर क्या है, 10 है, 12 है, 1 है, क्या नंबर है। Aries है तो ऑफकोर्स आपका जो है, अ, राजसिक, अ, साइन में है सन, और अगर आपका सन फॉर एग्जांपल Capricorn में है then it's Tamas sign.
because it's ruled by Saturn. तो ये चीज़ है, ऐसे आप अपना जो है बर्थ हॉरोस्कोप देख सकते हो। ऑल राइट, तो हम जल्दी से शुरू करते हैं आपकी रीडिंग। ऑल्दो बहुत सारी चीज़ें होती है when it comes to late marriage, but basically nakshatra of Jyeshtha, whenever person is born in nakshatra of Jyeshtha, meaning their rising nakshatra is Jyeshtha, then the person is definitely gonna get married late in life, after the age of 31 only. And if, uh, for example, uh, your seventh house, uh, the house of marriage, love, relationships, Bhadakesh planet जो है is sitting there in the seventh house, definitely there will be delay in marriage. Or the Bhadakesh planet is aspecting the seventh lord, or is aspecting the seventh house, or is sitting with the seventh lord, then also marriage is delayed. But सब कुछ अगर परफेक्ट भी है ना चार्ट में, if the dasha is not correct, you will not get married. You will not get married. If you are running the Ketu dasha, you are not gonna get married. Even if you have the best combinations to get married, you won't get married, because Ketu is always about separation. It's always about denial. It's always about moksha. It's a moksha karaka, and it will not give you marriage in its time period. But after Ketu dasha, we have Venus, uh, Mahadasha, which is all about love, romance, luxuries, everything. So dasha is really important. So let's just get into the tarot reading कि आपकी जो मैरिज है वो EARLY है या लेट है या ऑन टाइम है, कब है मैरिज, इसके बारे में। ऑल राइट, तो हम जल्दी से शुरू करेंगे। जो पाइल नंबर वन है, again this is a reading based on your sun, sun sign. Where is your sun placed? Because sun represents the soul, sun represents the path of souls, and sun is the atmakarka, natural atmakarka. So the first pile will be of Sattva signs, then the second pile will be of Rajas signs, and the third pile will be of Tamas sign. Sattva में जो है हमारे आ जाते हैं, अ, आपके Cancer, Leo, Sagittarius and Pisces. All right, because Cancer is ruled by moon, and without moon tidal waves जो है वो हमारी बैलेंस नहीं होती है. And then the Leo sign is ruled by sun, and without sun there is no life, there is no like legit there is no life. And then we have the sign of Sagittarius and Pisces, which is ruled by Jupiter, and Jupiter is the big graha which protects our earth from meteoroids. All right, and if Jupiter wasn't there, then earth would be buchinga. <laughs> It would be destroyed. So no life on earth. Earth itself, earth वो destroy हो जाएगी तो life तो दूर की बात है. तो let's just get started with the Sattva planets. All right, so pile number one, जो आपकी marriage है वो कब होती है? एक, अ, टाइमली मैरिज है या फिर ये लेट मैरिज है पाइल नंबर वन की?
जिसका भी सन सातवां साइंस में है, सात्विक साइंस में है, उनकी जो मैरिज है पाइल नंबर वन की, वो टाइमली है या लेट है या कैसे होगी, ये सब हम पता करते हैं। All right, we have ace of pentacles, we have ace of cups, ये लव मैरिज लग रही है, justice card, then we have eight of pentacles, then we have seven of swords. All right, मुझे ये, यस, ये मुझे लव मैरिज ही लग रही है बिकॉज फैमिली यहाँ पर इन्वॉल्व नहीं नज़र आ रही है। फैमिली का इन्वॉल्वमेंट ज़रूरी है तभी वो अरेंज मैरिज बनती है। बट डेफिनेटली यहाँ पर एक अनकंडीशनल लव है, यहाँ पर कोई न्यू पर्सन आपकी तरफ आ रहे हैं और यहाँ जस्टिस कार्ड है, यानी कि जो Libra साइन है, यानी कि हमारा जो रजासिक साइन है वो भी यहाँ पर है, यानी कि जो मैरिज है first of all it's in your cards. Second of all ऐसा हो सकता है यू मे गेट कंफ्यूज्ड और आपको ऐसा फील हो कि ये पर्सन जो है मैं इस पर ट्रस्ट कर सकती हूँ या नहीं कर सकती। ये सिचुएशन या ये जो थिंकिंग है ये काफ़ी स्ट्रॉन्ग हो सकती है उस टाइम पर जब ये पर्सन या आपकी लाइफ में जो मैरिज का टाइम है वो आने वाला हो। But definitely this is going to be a love marriage. Eight of pentacles tells me कि ये जो भी पर्सन होंगे आपकी लाइफ में जो आ चुके हैं या आएंगे, वो एक ऐसे पर्सन है जो काफ़ी ज़्यादा हार्ड वर्किंग है, जो सिर्फ और सिर्फ प्रोफेशनली एक अबंडेंट पर्सन नहीं है, बट लव में भी, बट सेल्फ केयर में भी ये जो भी पर्सन है काफ़ी ज़्यादा अबंडेंट होने वाले हैं। एक इस हम ये जो पर्सन है ऑलराउंडर है, ये पर्सन वो पर्सन नहीं है जो सिर्फ और सिर्फ एक ही जगह फोकस कर सकता है। This person is a multitasker. और यहाँ पर जो ace of pentacle it's telling me कि कोई न्यू पर्सन ही होगा आपकी लाइफ में जो आएगा। और जो जस्टिस कार्ड है वो ये बता रहा है या तो ये पर्सन लॉ में हो सकते हैं या फिर ये पर्सन कोई ना कोई ऐसे कॉन्ट्रैक्ट से डील करते होंगे, और वो कॉन्ट्रैक्ट कैसा भी हो सकता है, वो बिजनेस पार्टनरशिप भी हो सकती है कोई, या फिर ये पर्सन इटसेल्फ लॉ में काम करते हैं, गवर्नमेंट में काम करते हैं, अदरवाइज इनका कुछ ना कुछ रिलेशन है, इनकी लाइफ में कॉन्ट्रैक्ट्स चलते रहते हैं, वो किसी तरह का भी कॉन्ट्रैक्ट हो सकता है, कोई भी बिजनेस कॉन्ट्रैक्ट भी हो सकता है। ये एक एक्सेलेंट बिजनेस पर्सन भी है, इनकी जो वो एक पावर है, एडमिनिस्ट्रेटिव पावर, वो काफ़ी अच्छी होने वाली है। ये हर चीज़ को मैनेज कर सकते हैं, तो अच्छे ये मैनेजर भी हैं। ये एक सीईओ या सीएफओ पोजीशन पे भी हो सकते हैं इन फ्यूचर, बिकॉज ये जो भी पर्सन है इनके इनके अंदर वो कैपेबिलिटी है हर चीज़ संभालने की। ये जो भी पर्सन है इनकी जो एडमिन, जैसा मैंने कहा एडमिनिस्ट्रेटिव स्किल्स, इनकी मैनेजमेंट स्किल्स काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। ये अपने आप को ही बहुत अच्छे से मैनेज कर लेते हैं। पहली बात तो जो पर्सन अपने आप को मैनेज करता है ना, अपनी हेल्थ को, अपनी खुशी को, वो हेल्थ चाहे इमोशनल हेल्थ हो चाहे वो फिजिकल हेल्थ हो, इस, इस चीज़ को जिस पर्सन ने मैनेज कर लिया, पहली बात तो वो विन करता है अपनी लाइफ में, पहली बात वो विक्टोरियस है ही है। और ये पर्सन की हैबिट भी होगी जल्दी उठने की। जितने में एक नॉर्मल इंसान उठता है उतने में ये अपनी फिज़िकल एक्सरसाइज और योगा वगैरह सब करके रेडी होते हैं वर्क पे जाने के लिए। ऐसे ये पर्सन होने वाले हैं। तो डेफिनेटली अपनी बॉडी को मेंटेन करना इनको आता है, अपने वर्क को मेंटेन करना इनको आता है। दो काम अगर इनको एक ही वक्त पे दे दिए जाएं तब भी ये चीज़ जो है, ये जो अपना वर्क है मेंटेन कर पाएंगे। एक ऐसे पर्सन है। सो डेफिनेटली हार्ड वर्किंग है, डेडिकेटेड है, और ये इनका जो फोकस है वो एक जगह पर भी है। इन, ये डायरेक्शनलेस पर्सन बिल्कुल भी नहीं है। ये इनको पता है कि कहाँ मुझे एफर्ट्स लगाने चाहिए और कहाँ मैं एफर्ट्स लगाऊंगा तो मुझे फ़ायदा मिलेगा। ये इस टाइप के पर्सन है, क्लियर पर्सन है। और यहाँ पर जो है सेवन ऑफ स्वॉर्ड्स ये दिखा रहे हैं, ऐसा हो सकता है आपको ऐसा लगे कि आई मीन ये पर्सन जो है पता नहीं, अ, ऐसे ही है जैसा मैं सोच रही हूँ, या फिर अभी अभी के लिए मुझे ये लग रहा है। सो, आप जो इस पर्सन के बारे में इंफॉर्मेशन निकाल सकते हो अपने, अ, फ्रेंड्स से या कहीं से भी आप इस पर्सन के बारे में इंफॉर्मेशन जो है, अ, निकालना शुरू कर सकते हो, because you, you are like ऐसे लोग होते हैं लाइफ में, ऐसे लोग होते हैं दुनिया में जो इस तरह से परफेक्शन की स्टेज पे, of course this person is not perfect everywhere, but ये जो भी पर्सन है ये हर चीज़ को बैलेंस करने में लगे रहते हैं, हर चीज़ को यू नो परफेक्ट बनाने में लगे रहते हैं। और यहाँ पर जस्टिस कार्ड है। I have to talk about nakshatra here, I have to. If you want to skip this part you can, but the nakshatra of Chitra comes into play. This person can also be an architect, because ये जो भी पर्सन है यहाँ से काफ़ी ज़्यादा शार्प है, यहाँ से काफ़ी ज़्यादा सुलझे हुए हैं। तो एक जो आर्किटेक्ट होता है उसको अगर एक ब्लूप्रिंट दिखा दिया जाए तो ब्लूप्रिंट देखेगा, ऑल राइट ओके, और एक पेंसिल और पेपर लेगा और वो बना सकता है वो, वो पूरा blueprint, because they have this photographic memory. इनके पास वो मेमोरी है, फोटोग्राफिक मेमोरी, जिसकी वजह से इनको चीज़ें याद रहती है। मेमोराइजेशन जो है इनकी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, मेमोरी इनकी काफ़ी अच्छी है। तो ये चीज़, ये रीज़न है इनके सक्सेस का भी। ये एक अच्छे आर्किटेक्ट भी हो सकते हैं। और ये जो भी पर्सन है ये बजटिंग में भी बहुत अच्छे हैं। लाइक दिस पर्सन नो, uh, कि कितना, कि कहाँ पर कितना जो है पैसा खर्च करना है और कहाँ पर बचा भी लेना है। तो he knows the art of budgeting और she knows the art of budgeting also. And Chitra, I have seen people going in banking, I have seen people going in architecture and photography also.
Why photography? Uh, वो जो see Chitra occurs in the Virgo sign as well as in the Libra sign. तो जो Virgo साइन है वहाँ पर जो थोड़ा सा पार्ट चित्रा का आता है और थोड़ा सा Libra में जाता है। Libra is all about balancing, it's all about scales, तो बजटिंग और बैंकिंग उधर आ जाता है। But in the Virgo side the person is, uh, in the art field, और जहाँ पर आर्किटेक्चर हो, जहाँ पर, uh, फोटोग्राफी हो, तो ये पर्सन वहाँ पर, uh, ज़्यादा इंटरेस्टेड होते हैं। तो यू विल सी ये जो भी पर्सन है इनके घर में भी ना कई सारी पिक्चर्स लगी होगी इनके लव्ड वन की। This person, your spouse would love to take pictures, uh, मतलब जब भी कोई फंक्शन हो या कोई भी छोटे से छोटा भी कोई, uh, एक, uh, गेट टुगेदर ही हो, इस पर्सन को पिक्चर्स क्लिक करना बहुत अच्छा लगता है, सेल्फीज क्लिक करना बहुत अच्छा लगता है, और फिर उसके बाद उन सेल्फीज को या उन पिक्चर्स को फ्रेम कराकर दीवार पे लगा देना। शी और ही गेट्स रिमाइंडेड, यस उस दिन मैंने ना ये करा था, हमने ये वाली बातें करी थी, तो they remember that, uh, they remember that they are being loved, और उस टाइम हमने ये करा था वो करा था, तो वो मेमोरीज उनको वापस आती है, and they love that, they love that. तो ये चीज़ चित्रा असेंडेंट में बहुत ज़्यादा होती है। Chitra, uh, can be dominating in your chart. It's just not कि आपका सन अगर एक, uh, सात्विक साइन में है, uh, Cancer, uh, Leo, Sagittarius या Pisces में है, इसका मतलब ये नहीं है कि सिक्स्थ और सेवेंथ साइन जो है Virgo या, uh, Libra साइन है उसके अंदर कोई प्लैनेट नहीं होगा। होगा, ज़रूर होगा, और वरना कुछ ना कुछ एस्पेक्ट कर रहा होगा आपके इन, uh, हाउसेस पर, uh, सिक्स्थ और सेवेंथ हाउस पर। तो definitely Chitra becomes important in your chart, and Chitra becomes important for your spouse also, because this person may be interested in architecture, because architect जो होते हैं वो भी blueprint देखते हैं और एकदम उनको याद हो जाता है। And especially Chitra, uh, जो है is a nakshatra which occurs opposite to star of Spica. तो it's again, it's about jewel. So Chitra also deals with jewelry. Chitra also deals with the, uh, the real jewels, the real jewelry, the real, uh, emerald or, uh, ruby or, uh, uh, blue sapphire, yellow sapphire. तो इन इस पर्सन को जो है ऑन द Virgo साइड, uh, ये पर्सन आर्ट्स ब्यूटी में भी काफ़ी ज़्यादा हो सकते हैं interested, meaning this person loves luxury, this person loves, uh, to, uh, you know, uh, this person loves to be in luxury and glamour basically, because jewels जो होते हैं वो चमकते हैं, and this person would like to buy jewelry, like real gold jewelry और no jewelry. मतलब कि इनको हर चीज़ जो है रियल चाहिए, जेमस्टोन्स जो होने चाहिए वो रियल होने चाहिए, अच्छी क्वालिटी के होने चाहिए। Otherwise we can also buy artificial, but this person will want to buy jewellery which is real, stones which are real. Diamonds जो हैं, ये चमकती हुई चीज़ें इस पर्सन को बहुत अच्छी लगती है।
तो ये चीज़ है ही है। ऑल राइट, तो कुछ और चीज़ें अगर हम आपकी मैरिज के बारे में प्रिडिक्ट करें, EARLY या फिर LATE MARRIAGE के बारे में, EARLY या फिर LATE MARRIAGE, वैसे मुझे लग रहा है कि pile number 1, uh, marriage is in your cards. If you want to get married you can get married. Of course, uh, जो दशा है, the time period really matters, but I can see that if you want to get married, if you feel that yes I want to get settle down, तो ये एक टाइमली मैरिज होने वाली है। जब आप, uh, शादी करना चाहते हो तब आपको रिश्ते मिलेंगे, ज़रूर मिलेंगे। और यहाँ पर मुझे डीले वैसे नहीं नज़र आ रहा है, पर हम कुछ और कार्ड्स भी निकाल लेते हैं आपके लिए। Pile number 1, pile number 1 के लिए कुछ और कार्ड्स। ओके, यहाँ पर है ग्रेट फॉर्चून, यहाँ पर है द चाइल्ड कार्ड, यहाँ पर है the coffin. All right my dear, तो यहाँ पर जो है मैरिज आपकी टाइमली ही होने वाली है। इनफैक्ट जो फैमिली प्लानिंग है वो भी टाइमली ही है। The age of 26 becomes important, the age of 28 become important, even the age of 27 becomes important here. और जो थर्टीज़ में लोग हैं उनके लिए 35 age becomes important and 32 also. इस टाइम पीरियड पे आपकी मैरिज हो सकती है। But I mean, uh, the people who wants to get married they can get married. यहाँ पर LATE MARRIAGE नहीं है, EARLY भी मैं नहीं देख रही हूँ, मैं यहाँ पर टाइमली मैरिज देख रही हूँ, because Ace of Pentacles is just right here और it is telling me that आपको जो है अच्छे रिश्ते आ रहे हैं, या फिर आप जो हो ऑलरेडी किसी रिलेशनशिप में हो या फिर किसी रिलेशनशिप में आने वाले हो, तो it's there, it's there, it's not late, it's not late. If you want to get settle down you can. यहाँ पर, अ, LATE MARRIAGE का इतना नहीं दिख रहा है यहाँ पर। यस, दैट्स इट। अगर हमें कुछ और आपके स्पाउस के बारे में पता लगता है, उनके और कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में पता लगता है, आपके स्पाउस के कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में पता लगता है, पाइल नंबर 1 के स्पाउस के कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में, we have walking away, we have, uh, the man holding a heart, we have the thinking man. तो जो भी ये पर्सन है, they carries their heart, their emotions on their sleeves. तो काफ़ी ज़्यादा ओपन बुक है आपके लिए ये पर्सन। और जो भी ये पर्सन है काफ़ी, अगेन जो ये थिंकिंग मैन है, इस पर्सन ने भी एक चमकती हुई चीज़ अपने हाथ में पकड़ी हुई है। तो definitely the nakshatra of Chitra is very much dominating in his chart, very very dominating in his chart. जो भी ये पर्सन है, ही और she wants real gemstone. और मुझे ये Virgo साइन ज़्यादा नज़र आ रहा है as compare to Libra, because Libra again it's about balancing, it's about balancing the scales, it's about balancing life. But यहाँ पर इंजॉयमेंट ज़्यादा है, यहाँ पर जो है इस पर्सन को, अ, ब्यूटी ग्लैमर से इनका ज़्यादा रिलेशन हो सकता है, आर्किटेक्चर से इनका ज़्यादा रिलेशन, रिलेशन हो सकता है, फोटोग्राफी से इनका ज़्यादा रिलेशन हो सकता है, जेमस्टोन से, जूल से, ज्वेलरी से ज़्यादा इनका जो है कॉम्बिनेशन नज़र आ रहा है। ये पर्सन इनका Virgo काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो सकते हैं, इसके हाई चांसेस है, चित्रा इन Virgo वाला सीन। तो ये चीज़ यहाँ पर नज़र आ रही है पाइल नंबर वन। तो ये थी आपकी रीडिंग माय डियर। जो मैरिज है वो टाइमली ही यहाँ पर मुझे नज़र आ रही है, यहाँ पर मैरिज में इतना डिले नहीं नज़र आ रहा है। Even if you are in your thirties and watching this and you are saying that my marriage is late, but let me tell you, when you were in your twenties, when you were like 23, 24, you may not wanted to get settled down. उस टाइम पर वो सोच ही नहीं थी that I want to settle down. वो सोच अब आई है, वो सोच जो है वो अब आई है मैरिज की। तो whenever you want to get married, whenever you want to get married, marriage will occur. Somehow, some way, the planets, the dasha will operate and you will get married. But, but definitely late marriage हम उसको कंसिडर करते हैं when the person wants to get married but कोई रिश्ता नहीं मिल रहा, तो लेट मैरिज वो है। बट डेफिनेटली ये जो पाइल है, इस पाइल के अंदर ये क्लियर पता लग रहा है कि the person will get married at the correct time. इस पाइल से ये चीज़ पता लग रही है टाइमली मैरिज ही है। ऑल राइट माय डियर, तो ये थी आपकी रीडिंग। मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट रीडिंग के टाइम। तब तक के लिए be positive, stay happy. Hello pile number two, तो ये है आपकी रीडिंग। आपका अगर सन जो है रजासिक साइंस में, यानी Aries, Taurus, Gemini and Libra, अगर इन साइंस में है तो यह आपकी reading. Why these signs are rajasic? Because Aries says I am, the ego comes into play. Then we have the Taurus sign, which is about family and the kutumb, the wealth of family. Then Gemini is all about playing, it's all about sports, it's all about social media, it's all about your play group, you enjoy it, right? And then we have the sign of Libra. Libra deals with contract, deals with marriage. Like I want to get married. This thing is about Libra. ये Libra sign कहता है that I want to be in contracts, I want to be in relationships. So a person who wants to be in relationship, first of all has to be born. That is the first house, that is the sign of Aries. The physical body is represented by Aries. So signs, uh, are the, uh, Rajasic signs. So let's just get started. तो जो पाइल नंबर टू है उनकी जो मैरिज है वो टाइमली होती है या क्या कैरेक्टरिस्टिक्स है स्पाउस के, अगर हमें पता लगता है पाइल नंबर टू के, जिसके, जिसका भी जो सन है, अ, रजासिक साइंस में है, उनके स्पाउस, उनकी मैरिज जो है वो कैसी होती है, कब होती है। We have two of swords here, we have ten of swords, We have seven of pentacle, late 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 हो सकता है ये। Fool card, then we have nine of swords, then we have five of swords. सारी स्वॉर्ड्स की एनर्जी है, यानी कंफ्यूजन की एनर्जी है। और यहाँ पर सेवन ऑफ पेंटिकल्स जो है एक लेट चीज़ दिखा रहा है कि चीज़ें जो है मैरिज के लिए लेट हो सकती है। और यहाँ पर द फूल कार्ड है तो definitely whosoever is your future spouse वो ट्रैवल करके ही आपके पास आएंगे। ये जो भी पर्सन है आपसे जो है at least two to three hundred kilometres का डिफरेंस तो है ही है, बट कुछ लोगों के लिए ऐसा भी हो सकता है ये ओवरसीज़ ट्रैवल हो, कुछ लोगों के लिए ऐसा है। आप में से पाइल नंबर टू आपके जो स्पाउस हैं मे बी आपसे मिलने के लिए ये पर्सन ओवरसीज़ ट्रैवल करके आए, तो ये चीज़ है। यहाँ पर स्वॉर्ड्स की एनर्जी काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, तो डेफिनेटली ऐसा हो सकता है आप जो हो काफ़ी रिश्ते ढूंढ रहे हो बट रिश्ते मिल नहीं रहे हो, अच्छे रिश्ते नहीं मिल रहे हो और कंफ्यूजन हो कि क्या करें क्या करें क्या करें। और एक तरह से you may also have given up on your marriage कि पता नहीं अब तो होगी या नहीं होगी, कोई मिल ही नहीं रहा है। तो ये चीज़ मुझे यहाँ पर सबसे ज़्यादा दिख रही है, because nine of swords is about the sleepless nights, it's about loneliness. Ten of swords is कि आप जो हो उस लोनलीनेस से बाहर निकल गए हो and looking forward in life, जो दूसरी चीज़ें हैं लाइफ की, सिर्फ एक मैरिज एस्पेक्ट की तरफ नहीं, कुछ और एस्पेक्ट्स जो है लाइफ के उनकी तरफ आपका ध्यान है। फाइव ऑफ स्वॉर्ड्स एक कन्फ्यूजन, एक कंटिन्यूअस, uh, जो एक, uh, आप हार रहे हो एक चीज़ में, कंटिन्यूअस जो है आपको फेलियर मिल रहा है एक चीज़ में, वो चीज़ यहाँ पर डिफाइन हो रही है। टू ऑफ स्वॉर्ड्स कन्फ्यूजन दिखा रहा है। Seven of pentacle, it's a slow process, very very slow process. And then the fool card is a fresh energy, it's an energy जो मतलब सडनली कहीं से आती है, and then you are like looking at that person and that person looks at you and then you are, you start to talk and you start your, the conversation is continuous, it's back and forth, back and forth. तो वो कम्युनिकेशन एकदम से आया एंड देन आपकी इस पर्सन से बॉन्डिंग बनी। तो ऐसा सिनेरियो यहाँ पर है। This is what it is. It's it's gonna be a late marriage. जब आप मैरिज चाहते होगे मे बी आप तब ना कर पाओ बिकॉज आपको पर्सन ही ना मिले, और जो भी पर्सन है आपको लेट मिलेंगे लाइफ में, इसकी आ रही है। Again in the beginning of the reading I told you that Jyeshtha nakshatra always marries late. Ascendant या फिर atmakarka, if it is in Jyeshtha, the person gets married after the age of 31 only. So, uh, the reason behind it, it's, uh, Jyeshtha is the eldest, is the eldest. So what happens with the eldest is that the elder one is always overprotective, is always, uh, very possessive of their loved ones. So what happens is कि अगर वो किसी रिलेशनशिप में भी हैं, then also वो दूसरे पर्सन के लिए वो रिलेशनशिप टॉक्सिक बना देते हैं। अब वो चाहे वो कॉन्शियसली करो आप या अनकॉन्शियसली करो, but you do that. You are extremely independent in a relationship and you want to protect the other person, you want to possess the other person. Jyeshtha is the nakshatra of Indra. Indra was always very insecure, very very insecure of his position, कि उसकी कि उनकी पोजीशन कोई ले ना जाए। तो he always used to you know stalk people कि अरे कोई ये यजना हो रहा है या ये क्या हो रहा है, अ, कहीं इनको ना महादेव से कोई वरदान ना मिल जाए और मेरी कुर्सी ना छिन जाए। तो ये जो मेंटालिटी है ये ज्येष्ठा नक्षत्र में हमेशा होती ही होती है। This person also stalks the other person, also can be you know कुछ कॉम्बिनेशंस होते हैं, for Rahu is there, it amplifies the Jyeshtha and can make a person a stalker. तो डेफिनेटली जो ज्येष्ठा है, even if you have your ascendant, even if you have your atmakarka, you will be a person who will be elder in your siblings, who will be who will be the elder in the family, meaning आपके सिबलिंग्स आपसे छोटे होंगे। और if you are the, uh, younger one, then also you are gonna behave like you are the elder one. But I have seen people who are actually the eldest, uh, who are the elder sibling. So definitely that domination also comes, the to possess, to protect. ये चीज़ हमेशा आएगी आएगी ज्येष्ठा में। I am not talking about the spouse right now, I am talking about you. So you can be that person and this is gonna be a late marriage. जो भी आपका पर्सन होगा, ऐसा हो सकता है एक बहुत फ्रेश एनर्जी हो, एक बहुत, क्रिएटिव uh, एनर्जी हो, और मोर सो मुझे एक अश्विनी पर्सन की यहाँ पर ज़्यादा लग रही है। यहाँ पर जो कार्ड्स आए हैं और द फूल कार्ड मुझे जो दिखा रहा है, especially the nakshatra of Ashwini comes into play because the Ashwin person always have to travel the world to meet their spouse. तो ये ओवरसीज ट्रैवल मुझे यहाँ ज़्यादा नज़र आ रहा है कि आपका जो स्पाउस, आपके जो स्पाउस हैं वो अश्विनी असेंडेंट हो या उनका आत्मकारका, अ, अश्विनी नक्षत्र में हो या सन या मून जो है अश्विनी नक्षत्र में हो, and that person has to travel to meet you because you are the spouse here, you are their spouse, so they have to travel and then only they can meet you. And Ashwini also deals with herbs. और यहाँ पर जो सेवन ऑफ पेंटिकल्स है, यहाँ पर सॉइल दिख रही है और हमें यहाँ प्लांट ग्रो होता हुआ दिख रहा है। तो जो भी आपके स्पाउस हैं, ऐसा हो सकता है या तो उनकी फैमिली जो है वो कुछ एग्रीकल्चरल, अ, बैकग्राउंड से हो, एग्रीकल्चर बैकग्राउंड से हो, अ, वरना जो वो खुद है वो उनके घर में खूब सारे हर्ब्स और शर्ब्स होंगे। जो अश्विनी पर्सन होता है वो एक्सेलेंट आयुर्वेदिक डॉक्टर्स होते हैं। Even if they are, their profession is something else, still वो आयुर्वेदा जो है या जो हर्ब्स और शर्ब्स हैं उनमें काफ़ी ज़्यादा बिलीव करते हैं और उनको एज अ मेडिसिन यूज़ करते हैं और अपने घर में भी वो ग्रो करेंगे ही करेंगे। दैट इज़ वन थिंग, ये चीज़ है।
तो जो भी आपके स्पाउस हैं वो ऐसे पर्सन होने वाले हैं जो जिनके अंदर एक ट्विन पर्सनालिटी भी होगी। अगर उनका कोई ट्विन नहीं है तो उनके अंदर वो ट्विन पर्सनालिटी ज़रूर होगी कि आ, कई बार आपको लगेगा ये पर्सन काफ़ी ज़्यादा फास्ट जा रहे हैं, काफ़ी ज़्यादा एक एग्रेसिव एनर्जी है, काफ़ी ज़्यादा इंथुजियास्टिक एनर्जी और ये जंप करते हैं चीज़ों में। और कई बार आपको ये भी लग सकता है ये पर्सन बहुत ही स्लो हो गया एकदम ही, because that twin personality comes into play. अब मैं ये नहीं कह रही that person will have split personality disorder, no, I am just saying कि ये ट्विन पर्सनालिटी होगी ही होगी if they don't have a twin. और जो भी ये पर्सन होंगे आपके स्पाउस, ऐसा हो सकता है इनको ईएनटी की प्रॉब्लम्स रहती हो या ये खुद ईएनटी स्पेशलिस्ट हो, ये खुद या तो ईएनटी स्पेशलिस्ट हैं, अदरवाइज इनको खुद को ही ईएनटी की प्रॉब्लम कंटिन्यूस बनी रहती है या फिर सर्वाइकल इश्यूज हैं। ये जो भी पर्सन है एक रीगल रॉयल मैरिज चाहते हैं, बट डेफिनेटली आप यहाँ पर डीले है मैरिज में, तो ऐसा हो सकता है कि आप जो हो 27 के हो या 30 के हो या 32 के हो, या फिर आपके जो स्पाउस हों वो, अ, इन एजेस के हों, इसके चांसेस हैं। But definitely travel is there, your spouse will gonna meet you late in your life. This person is gonna travel and then gonna meet you. There is travel. कुछ और कार्ड्स भी हम आपके लिए निकाल लेते हैं। पाइल नंबर 2 जो हैं उनके स्पाउस जो होंगे उनके बारे में, मैरिज के बारे में। All right, we have the main female here, we have the message, we have marriage card. तो ये जो भी मैरिज है एक बहुत एक रिलीजियस, एक कल्चरल वे में होने वाली है, कल्चर्ड वे में होने वाली है। जैसा मैंने कहा ये पर्सन रीगल रॉयल मैरिज चाहते होंगे because Ashwin Kumars, Kumars, the meaning of Kumars is prince, princess. So definitely एक प्रिंसेस ढूंढ रहे हैं या फिर प्रिंस ढूंढ रहे हैं अपने लिए, एक रीगल रॉयल मैरिज ये चाहते ही होंगे। यहाँ पर मैसेज कार्ड आया हुआ है ये, और यहाँ पर मेन फीमेल भी है। जैसा मैंने कहा ये जो भी पर्सन एक प्रिंसेस या एक प्रिंस टाइप ऑफ स्पाउस ढूंढ रहे हैं, ये भी ढूंढ रहे हैं। और let me tell you, the Ashwini nakshatra occurs in the Aries sign till 13.20 minutes, और उसके अंदर टिल 6 डिग्रीज जो अश्विनी है वो काफ़ी ज़्यादा एग्रेसिव और काफ़ी ज़्यादा एथलेटिक होता है। After that that person goes into mountain climbing, goes into, uh, sports. But most probably जो सिक्स टिल 6 डिग्रीज तक अगर आपका कोई जुपिटर या फिर दाराकार का प्लैनेट है Uh, Ashwini में till 6 degrees, your spouse is gonna be a natural athlete also, natural athlete, and that person would, uh, be very very active and will jump into things. And this person also can be in trucking business, can be in trucking business because the nakshatra of Ashwini, जो अश्विनी का, uh, एनिमल है, it's a horse, and horse power becomes important. और इस पर्सन को फास्ट कार्स और स्पीड का काफ़ी ज़्यादा शौक होगा। एटलीस्ट जो 6 डिग्रीज ऑफ Aries है तब तक तो ये है ही है चीज़, पधा 1 एंड पधा 2 में तो है ही है ये चीज़। ऑल राइट पाइल नंबर 2, तो ये थी आपकी reading. Your spouse is gonna meet you late in your life, marriage is late, but जो भी ये मैरिज है, जो भी ये रिलेशनशिप है, ये लाइफ लॉन्ग चलने वाला है, ये कमिटेड रिलेशनशिप है, इस पे सिग्नेचर हो जाएंगे। It, it will be a contract, it will be committed. तो ये पर्सन चीट करने वाले पर्सन भी नहीं है। ऑल राइट पाइल नंबर 2, तो ये थी आपकी रीडिंग। मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट रीडिंग के टाइम, तब तक के लिए be positive, stay happy. Hello pile number 3, तो ये है आपकी रीडिंग की आपके जो स्पाउस हैं वो कैसे होंगे और आपकी जो मैरिज है उसमें डिले है या टाइमली मैरिज है या अर्ली मैरिज है, ये हम जानेंगे टैरोट से। आपने पाइल इसीलिए चूज़ करी है बिकॉज आपका जो सन है वो थमासिक साइंस में है, यानी कि आपका जो सन है Virgo, Scorpio, Capricorn and Aquarius, इनमें से अगर आपका जो सन है किसी साइन में है तो ये पाइल आपकी है, राइट? तो जो Virgo साइन है deals with competition, it deals with obstacle, it deal with it deals with enemies, it deals with routine, it deals with the litigations, competitions, and nobody wants to deal with such things, right? And then we have the Scorpio sign. Scorpio sign deals with the ups and downs of life, sudden ups and downs of life. It deals with surgery, it deals with occult, it deals with digging deep into things, it deals with the dead, it deals with behind the scenes. And then we have the sign of Capricorn. Capricorn deals with your profession. Capricorn deals with your professional environment, the environment you are working in. Uh, 10th house, uh, meaning the Capricorn sign, also deals with the people you meet in your profession. And 10th house also represents fame, meaning Capricorn represents fame and authority. The sign of Aquarius deals with the gains from the authority, elder sibling, your network circle, your professional network circle, deals with large organization, profitable organizations. I mean, there are so many things which Aquarius sign deals with. So ये जो सारी चीज़ें हैं ये हम इस भूमंडला पे करते हैं, राइट? हम लिटिगेशंस, हम कॉन्ट्रैक्ट्स, हम जॉब्स जो है ये सारी, और अप्स एंड डाउन्स जो है लाइफ के, बाहर जाना सोसाइटी में और काम करना और रेप्यूटेशन और वेल्थ लेके आना, ये सब जो काम है ये सारे बहुत ज़्यादा एक, अ, एफर्ट मांगते हैं एक पर्सन से और बहुत टफ भी होते हैं एट टाइम्स, राइट?
For some people socializing is very difficult. तो it deals with the Aquarius, right? Aquarius sign deals with socializing, networking, network, uh, circle. तो ये लार्ज ऑर्गेनाइजेशन, तो ये सारी चीज़ें जो है एफर्ट मांगती हैं, and that's why these are the things, these are the signs which are tamasic in nature. तो लेट्स जस्ट गेट स्टार्टेड कि जो आपके स्पाउस हैं, पहले ही निकल गया ये तो कार्ड। <laughs> तो जो पाइल नंबर थ्री के स्पाउस हैं वो उन्हें कब मिलेंगे, और ये एक अर्ली मैरिज होगी, लेट मैरिज होगी या टाइमली मैरिज होगी, कुछ कैरेक्टरिस्टिक स्पाउस के अगर हमें पता चले। नाइट ऑफ कप्स तो आ गया है। Then we have Four of Wands, then we have Six of Swords, then we have, uh, the Three of Swords, all right. Then we have Eight of Cups, then we have Nine of Wands, all right. Sun and Venus conjunction. पहली बात Sun and Venus conjunction, because जो Venus है it's a very soft planet, and when it's conjunct very closely to the Sun, for example Venus is at 10 degrees and Sun it as Sun is, uh, at like 8 degrees. Venus is totally combusted by the sun, totally completely combusted by the sun. You will have that pinch in the heart early in your life till you're 32 or 36. You will have that pinch in your heart for sure. Romantic relationships जो है उनकी वजह से there will be a pinch in the heart somehow, some way, ये होने ही वाला है. So be prepared for that. If you have this conjunction in your chart, be prepared for that, especially if this conjunction is occurring in Leo sign or in Scorpio sign. It's, it just, it just takes away the shine, the, the, uh, kark avastha of Venus, which is love, romance, relationships, luxury, food, perfumes, AC. <laughs> So it actually takes away these luxury, or it actually, you know, you just don't enjoy these things in life. You will have that pinch in the heart, just like ये जो Three of Swords है, ये एक third party situation यहाँ पर दिखा रहा है और यहाँ पर pinch of heart है. And when I say pinch of heart, ये बहुत एक light way है, अ, कहने का, but definitely बहुत दुख होता है. तो ये चीज़ है, it is there. If you have this combination of sun, this conjunction of Sun and Venus, there will be pinch of heart. Then we have Knight of Cups and we have Four of Wands. तो यहाँ पर जो मैरिज है, marriage is in your cards. Nine of Wands here represents कि आप बहुत टाइम से वेट कर रहे थे एक पर्सन का जिसके साथ आप मैरिज की कमिटमेंट कर सको, बट वो पर्सन मिल नहीं रहा था, बट अब जो है वो पर्सन मिल जाएगा आपको। बिकॉज यहाँ Nine of Wands is a, it's Nine of Wands या कोई भी जो अगर हम टैरेट में देखें तो नाइन रिप्रेजेंट्स कंप्लीशन, तो यहाँ पर जो वेट थी वो कंप्लीट हो चुकी है। अब ये जो पर्सन है ये आने वाले हैं और यहाँ पर नाइट ऑफ कप्स है, तो डेफिनेटली यहाँ ट्रैवल तो है ही है। यहाँ पर जो ट्रैवल तो है ही है, यहाँ पर मैं ओवरसीज़ ट्रैवल इतना नहीं देख रही हूँ। कुछ लोगों के लिए हो भी सकता है overseas travel, but more so 200 to 300 kilometres का ट्रैवल नज़र ज़्यादा आ रहा है, मोर देन ओवरसीज़ का। यहाँ पर फोर ऑफ वॉन्ड्स है। Four of wands represents marriage. It represents in a Hindu culture, it represents mandap, so और हवन। तो ये जो रिलीजियस सेरेमनीज हैं, जहाँ पर ये रिलीजियस सेरेमनीज हो रही है, चाहे वो शादी है चाहे वो हवन है, you can meet your spouse there. और यहाँ पर है delay, you may be waiting for this person for a long long time, और ये पर्सन जो है अब आके आपसे मिलेंगे, but definitely this is late, this is late. यहाँ पर एट ऑफ कप्स है, it can happen you और your spouse were into relationships before, जिसके अंदर थर्ड पार्टी सिचुएशन हुई हो सकती है, that your partner got seduced by someone else. इसके यहाँ पर ज़्यादा चांसेस नज़र आ रहे हैं। आपके साथ भी ये सिचुएशन हुई हो सकती है या आपके स्पाउस के साथ भी ये सिचुएशन हुई हो सकती है। So I in this pile I can see Ashlesha as well as Uttara Bhadrapada. Both are quite dominating here. Both. Why both? Because I can see the bondage here, I can see the third party situation here, and I also see the deep seas being very materialistic as well as being spiritual. And this combination, I mean, either this person have a dominating Ashlesha or Uttara Bhadrapada or both. Because Ashlesha deals with the Nagas, Ashlesha deals with that bondage. Ashlesha also deals with BDSM. Ashlesha is a nakshatra जहाँ पर थर्ड पार्टी सिचुएशन भी होती है। Either your spouse somehow seduces someone else's wife or husband, or they get seduced by someone else's wife or husband, and when they get to know कि अरे this person is committed, this person is already married, then that person leaves that person and then your spouse just goes away. ये सिचुएशन जो है हो सकती है। And we also see that because we have Uttara Bhadrapada also, and Uttara Bhadrapada's deity is the Ahir Budhyana. Ahir Budhyana, I, I am pronouncing the name correctly, right? Ahir Budhyana, who was the who, who, li-, who lives in the sea, who lives in deep in the ocean of devotion, ocean of spirituality, and just comes out from that ocean to just breathe.
So what do we see from the nakshatra story itself, that your spouse can be a person who can be extremely materialistic, but after the age of 36, they become extremely spiritual. Still, they will, they are gonna express themselves materialistically. They are. Because see, Knight of Cups also represents here, uh, कि एक person जो बहुत अच्छे से suited booted है, अच्छे से रह रहा है. They also have tattoos. तो मटीरियलिस्टिकली ये पर्सन अपने आप को डिस्क्राइब कर रहा है, but definitely after the age of 36 you will see that extreme spirituality also comes in your spouse. Extreme spirituality. This person, you will be like, अरे ये पर्सन है क्या चीज़ यार, ये कभी तो अपनी, अ, अपनी अच्छी सी गाड़ी में बैठ के कहीं घूमने चले जाएंगे और या फिर काम पे चले जाएंगे और फिर वापस जब घर आएंगे तो अपनी you know महंगी सी घड़ी उतार के अब एकदम सिंपल से कपड़े पहन के मेडिटेशन करने लग जाएंगे। I mean this person has clothes no less than Gucci Gabbana, but they are also the seeker of spirituality. तो ये जो पर्सन है, ये एक स्विच भी देखोगे कि बार बार ये स्विच ऑन ऑफ होता रहता है स्पिरिचुअलिटी का, मटीरियलिज्म का, but this person will be like that. And this marriage is gonna be late. It's gonna be after the age of 32. Either you get married at the age of 32, uh, or you get married at the age of 28, or even if you got married early, then also you won't get satisfied by your spouse until the age of 32. Your spouse can be a bitter enemy. You won't like your spouse at all till the age of 32, but after 32, you will like him or you will like her a lot. Because somehow, somewhere, the maturity is also needed in you. Marriage is not easy. Marriage is a contract. Marriage is a bonding. Marriage is a social contract. It's just not the, I, I should not say just the social contract, but एक ऐसा कार्मिक रिलेशन है जो आपको निभाना ही निभाना पड़ेगा. And marriage tells you the reality of life, that how things are done. But definitely ये जो spouse है आपके काफ़ी eccentric होने वाले हैं, काफ़ी eccentric. You will say that I just don't, I just can't understand my spouse. This thing will happen. कुछ और चीज़ें आपकी मैरिज के बारे में, आपके स्पाउस के बारे में अगर हमें पता लगती है। We have the mature man here, then we have the mature woman. जैसा मैंने कहा, ये जो भी मैरिज है ये लेट होने वाली है, ये मैरिज जो है लेट होने वाली है। यहाँ मैच्योर मैन और मैच्योर वुमन है, यानी दोनों ही जो आप दोनों हो, ऐसा हो सकता है एक्सट्रीम स्पिरिचुअल हो दोनों ही, दोनों के चार्ट में अश्लेषा और उत्तर भाद्रपदा डोमिनेटिंग हैं। And Kundalini awakening starts from Rohini nakshatra to Uttara Bhadrapada.
और यहाँ पर see Rohini is also snake ruled Naga ruled nakshatra, और यहाँ पर दोनों के साथ ऐसी सिचुएशन सेम सेम लाइफ में हो सकती है, बिकॉज यहाँ मैच्योर मैन भी है, मैच्योर वुमेन भी है। तो डेफिनेटली आप जो हो अपने स्पाउस से काफ़ी ज़्यादा मिलते जुलते होगे, but you will say that you just can not understand your spouse at times. ये फाइनेंशियली काफ़ी ज़्यादा स्टेबल होने वाले हैं, ये स्पिरिचुअली अपने आप को जो है और रिच करना चाहते हैं, इसकी यहाँ पर ज़्यादा इंडिकेशन आ रही है कि स्पिरिचुअली अपने आप को काफ़ी ज़्यादा रिच करना चाहते हैं, अपने अंदर वो नॉलेज जो है और वो स्पिरिचुअलिटी जो है वो लाना चाहते हैं, इसकी यहाँ पर ज़्यादा इंडिकेशन है। This spouse is definitely gonna express himself or herself materialistically, but that does not mean that this person is not spiritual. So all right, pile number 3, तो ये थी आपकी reading. I mean, this, this pile is fascinating. This pile is fascinating. And somehow Uttara Bhadrapada is also related to climate. Uh, I mean, if you just have like Uttara Bhadrapada as your ascendant, and, uh, if you know Uttara Bhadrapada ascendant और atmakarka, uh, जिनका, uh, उत्तर भाद्रपदा में हो और ऐसे चार पांच लोग आप इकट्ठे कर लो, you can actually bring rains, because Uttara Bhadrapada is the nakshatra of rains also. It's about climate also. So Uttara Bhadrapada can change climate also. But कई सारे उत्तर भाद्रपदा फिर चाहिए हमें, because it is there. And as soon as you get married, you will see that wealth is coming, because Uttara Bhadrapada gives extreme prosperity, extreme wealth to the person after marriage, especially if your Venus is in Uttara Bhadrapada, your Jupiter is in Uttara Bhadrapada, or you yourself is a, a person जिनका atmakarka उत्तर भाद्रपदा में है, तो ये चीज़ जो है हो सकती है। असेंडेंट लॉर्ड उत्तर भाद्रपदा में है, it gives that prosperity, because Uttara Bhadrapada is, uh, related to Lakshmi, and Lakshmi gives wealth. It's a prosperous nakshatra. So pile number 3, ये थी आपकी रीडिंग। मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट रीडिंग के टाइम। तब तक के लिए बी पॉजिटिव, स्टे हैप्पी।